श्री राम समर्थ मैं दस देह और मन से श्री राम को अरपन हो जाए भगवान की उपासना सारी आतनावों को दूर कर दीती है भगवान की उपासना से चित्त की स्थिरता अवश्य प्राप्त होती है देह यद्यपी बहुत जीरन हो गई है फिर भी वासना का जोर अभी भी रोके नहीं रुकता इस स्थिती को जान कर हम केवल रगुपती को भजे हर्दय में भगवान का ध्यान करे नामस्मर्ण के सिवाए और कुछ न बोले साथ व्यवहार कुशल बन कर किसी के अंतखकरन को वेदना नहीं पहुंचे इसका भी ध्यान रखे जो ऐसा वृत लेता है उसके हरदय में राम का निवास होता है मैं राम का हूँ राम तुम मेरे हो यही अखंड लो लगी रहे हम जी जान से राम से प्यार करे अब मुझे इसके सिवाए और कुछ कहना नहीं है की हम राम के बिना न जीए जो होने वाला है वह होके रहता है और वह भगवान की इच्छा से होता है ऐसी धारना होना ही उपासना है जिसे अखंड राम सेवा का लाब हुआ उसकी माता धन्य है स्वार्थ रहित राम सेवा ही सबसे बड़ा लाब है राम को मन में धारन करो मानस पूजा में उसका ध्यान करते जाओ वाचा से भगवान का नाम लो काया से भगवान की सेवा करो, चित्त में भगवान का ध्यान हो, स्वयम राम को अर्पित हो जाओ, इसके सिवाए अन्य कोई भी सेवा नहीं है, यही सब से बड़ी सेवा है, उपासना धर्ण हो, उसमें किसी भी बात की शर्थ न हो, उतकट भाव से उपासना होने पर मन स्थ फिर होगा हमारा जीवन जिसके हाथ में है उसकी सदा संगती रखे जो जो भी करेंगे उसके साक्षी परमात्मा होते हैं यह ध्यान में रखे मन में धीरज हिम्मत रखनी चाहिए क्योंकि रगुवीर ही मेरे सहायक यह धारना धुड रखे भगवान का नामस्मर्ण इतनी तनमेता से करे कि जिससे हमें अपना विस्मर्ण हो जाए सभी बाते तो इश्वर के इशारे पर होती हैं हम तो केवल निमित मात्र होते हैं जैसा हमारा मन रहस्थी में ढूब जाता है और धन में लग जाता है वैसे हमारा मन इश्वर की आराधना उपासना में लीन हो जाना चाहिए जो उपासना करने वाले सचे उपासक हैं उन्हें हमेशा सतर्क और साउधान रहना चाहिए जब हमने आज तक धुलता से उपासना की है तो भविश में भी उसमें न्यूनता नहीं आने चाहिए सब का कहना सुन लो लेकिन उपासना में खंड या बाधा मत आने दो राम ही मेरा लेने वाला देने वाला है ऐसा मान कर राम ही मेरे आज पास इर्द गिर्द है यह जानो राम के सिवाए विश्व में कोई दूसरा नहीं है यह भावना ध्रड हो सद्गुरु की आध्या को प्रमान मानना ही प्रभु राम की सेवा है बड़े बड़े रुशी मुनी यती संत साधू सब ने एक ही बात की वे प्रभु राम से खणभर भी अलग नहीं रहे प्रभु राम पर पूर्ण विश्वास रखे उपवास या ताप न करे उपासना में लीन होने का अर्थ ही राम के सन्निध रहना है स्वार्थ रहित सेवा से ही इश्वर प्राप्ती होती है जो भी कुछ होता है इश्वर की कुरपा से होता है यही विश्वास हमें हो इसी से संतोश होगा जहां इश्वर की आज्ञा से सब कुछ होता है वहां सामान्य आदमी की क्या हस्ती अतहां परमात्मा जैसे रखेगा उसमें संतोष मानना चाहिए आज का मुख्य विचार चित्त में भगवंत का ध्यान हो स्वयम समर्पन हो जाए यही सबसे बड़ी सेवा है सद्गुर्नाथ महराज की जै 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 रखुवीर समर्थ सद्गुर्नाथ